नमस्कार, talking Pollitty में आपका स्वागत है। मेरा नाम है आकांक्षा राय। फ्रेंड्स, हम लोग Plato की वीडियो सीरीज़ कवर कर रहे हैं, part-1, जिसमें हमने Plato का ब्रीफ इंट्रोडक्शन और theory of ideas cover किया था, और part-2 जिसमें हमने Plato का theory of justice cover किया था। ऑलरेडी अपलोडेड है, चैनल पे जाके ज़रूर देखिए। ये Plato का पार्ट थर्ड वीडियो है जिसमें हम लोग Plato के theory of education को डिस्कस करेंगे। So let's get started. Friends, Plato जो है ना, वो एक ideal state बनाना उनका सपना था। वो चाहते थे कि Athens को एक ideal state बना दे। तो Plato का ये मानना था कि अगर वो ideal state, ideal state establish करना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि I just state establish हो। मतलब कि Plato के अकॉर्डिंग ideal state के लिए just state establish होना नेसेसरी है। Plato अपनी theory of justice अपने बुक the Republic में देते हैं। Plato की theory of education को डिस्कस करने से पहले Plato की theory of justice को डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Plato जो है Athens को ideal state बनाना चाहते थे और ideal state बनाने के लिए उन्हें Athens में जस्टिस स्टैब्लिश करना बहुत इंपॉर्टेंट लगा, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी बुक the Republic में theory of justice the. Theory of justice के अकॉर्डिंग Plato कहते हैं कि एक just state वही स्टेट है जहां सब लोग अपने डोमिनेंट कैरेक्टर या ट्रेट के अकॉर्डिंग अपना काम करते हों। मतलब according to him in a just state everyone perform task according to the dominant qualities of their soul. अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है तो आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी। अब देखो, Plato सिर्फ थियरी नहीं देते हैं, Plato उसके साथ साथ ये भी बताते हैं कि उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है। तो theory of justice में उन्हें, उन्होंने ये तो बता दिया कि just state establish करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने डोमिनेंट ट्रेट को, अपने सोल के तीनों ट्रेट्स में से डोमिनेंट ट्रेट को पहचानो और उसी के हिसाब से जो प्रोफेशन बताया गया है उस ट्रेट के लिए वो चूज़ करो और उसी को करने के लिए अपनी पूरी लाइफ जो है लगा दो, उसको प्रैक्टिस करने के लिए, उस प्रोफेशन को, उसमें जो है महानता हासिल करो। तो तभी और तभी जा कर के एक just state जो है वो स्टैब्लिश होगा। लेकिन तुम्हें पता कैसे चलेगा कि तुम्हारे सोल में डोमिनेंट ट्रेट कौन सा है, कौन सा कैरेक्टर डोमिनेंट है तुम्हारे सोल में, रीजन, करेज और एपेटाइट में से। तो Plato ने इसके लिए एक सिस्टम तैयार किया। अपने theory of education में उन्होंने इस सिस्टम को स्टैब्लिश किया और उन्होंने बताया कि इस सिस्टम से, इस प्रोसेस से होकर गुजरने के बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारे में, तुम्हारी सोल में तीनों में से कौन सा कैरेक्टर जो है वो डोमिनेंट है। अब देखो, Plato Athens में रहते थे और उन्हीं का पड़ोसी सिटी स्टेट था स्पार्टा। तो स्पार्टा के लोग जो हैं वो बहुत देशभक्त किस्म के लोग थे। वो लोग बार-बार, मतलब वो ज़बरदस्त मिलिट्री ट्रेनिंग होती थी उन लोगों की, वो लोग बार-बार Athens के ऊपर अटैक करते थे। तो Plato जो है वो उनके सिस्टम को भी स्टडी करने लगे और Athens को तो वो स्टडी करते ही थे। तो फिर उन्हें पता चला कि जो Athens के लोग हैं ना, Athens के लोग जो हैं वो ज़्यादातर इंटेलेक्चुअल एजुकेशन पे ध्यान देते हैं, बौद्धिक शिक्षा पे ध्यान देते हैं, जबकि स्पार्टा के लोग जो हैं वो मिलिट्री ट्रेनिंग पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। फिर उन्होंने देखा कि Athens के लोग जो हैं वो विमेंस के एजुकेशन पे ध्यान नहीं देते, विमेंस को एजुकेशन के लिए एलिजिबल नहीं मानते, जबकि स्पार्टा में लोग कहते हैं कि सबके लिए एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Athens में एजुकेशन जो है वो गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं करती है, यहाँ पे सोफिस्ट्स जो है वो एजुकेशन कंट्रोल करते हैं। सोफिस्ट जो है वो कुछ गुरु टाइप के लोग होते थे जो लोग शिक्षा देते थे, लेकिन वो लोग शिक्षा जो है वो सिर्फ एलीट क्लास को देते थे और उनसे पैसे ऐंठते थे, पैसे बनाते थे। और उन लोगों का जो था कि उनको बात करने की कला, बहुत अच्छे ओरेटर थे वो लोग, ठीक है। तो सोफिस्ट जो है वो एजुकेशन को कंट्रोल करते थे Athens में, लेकिन स्पार्टा में स्टेट कंट्रोल करता था एजुकेशन को। इसी वजह से वहाँ सबके लिए एजुकेशन जो था मैंडेटरी था और सब, हर कोई एजुकेशन के लिए एलिजिबल था, चाहे वो मेल हो फीमेल हो कोई भी हो। तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें देखी जो Athens में थी और स्पार्टा में थी, और उसके बाद Athens की सारी अच्छी क्वालिटीज़, सारे अच्छे कंसेप्ट्स एजुकेशन के बारे में ले लिए अब, और स्पार्टा के भी सारे अच्छे कंसेप्ट्स जो वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जा रहा था वो ले लिया उन्होंने, और फिर उसको मिक्स करके एक अपना व्यू, अपना theory of education उन्होंने तैयार किया। मतलब अपने theory of education में जो Plato थे वो Athens की गुड कंसेप्ट से भी इंस्पायर्ड थे और स्पार्टा के भी, ठीक है। तो Plato जो है, और सबसे बड़ी बात जो Plato के theory of education की सबसे अच्छी बात ये थी कि उन्होंने भी इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया कि मेन और वुमेन दोनों के लिए एजुकेशन कंपलसरी है। मतलब उस वक्त जबकि मतलब कोई सोच भी नहीं सकता था कि विमेन को, एक औरत को आदमी के बराबर दर्जा दिया जाएगा और राइट दिया जाएगा, उस वक्त Plato इतने बड़े दार्शनिक थे कि उन्हें, उन्होंने पता लगा लिया कि अगर सोसाइटी को अच्छे से रन कराना है, अगर आगे अपने देश को बढ़ाना है तो ज़रूरी है कि हम औरतों को भी साथ में लेकर आएँ। उनका मानना था कि अगर हम लोग किसी औरत को इक्वली ट्रेन करते हैं तो कहीं से भी वो जो है उस लेवल को अचीव करने में कमी नहीं छोड़ेगी जो एक इंसान आदमी अचीव कर सकता है। तो ये Plato की थिंकिंग थी जिसके लिए उन्हें बहुत क्रिटिसाइज़ भी किया कुछ लोगों ने, जिसको हम प्लेट इस वीडियो के लास्ट पार्ट में देखेंगे। तो अब ये तो हमें पता चल चुका कि Plato ने theory of justice, Plato ने एक अपने ideal state का सपना पूरा करने के लिए theory of justice दिया, और theory of justice में उन्होंने बताया कि theory of justice से में उन्होंने कहा कि तुम अपने तीनों ट्रेट्स में से देखो कि कौन सा डोमिनेंट है और उसके हिसाब से काम करो। फिर उन्होंने theory of education दिया ये बताने के लिए कि तुम्हें कैसे पता चलेगा कि तुम्हारे में कौन सा ट्रेट ज़्यादा है। तो इसके लिए उन्होंने theory of education दिया जहाँ उन्होंने एक स्कीम बताई। वो स्कीम क्या थी? तो देखो, Plato कह Plato की जो theory of education की स्कीम है वो दो स्टेजेस में डिवाइड है डिवाइडेड है। पहला स्टेज जो है वो प्राइमरी एजुकेशन है और दूसरा स्टेज जो है वो हायर एजुकेशन है। तो बहुत सारी बुक्स में ये जो जो प्राइमरी स्टेज का जो सब डिवीज़न किया गया है ना, बहुत सारी बुक्स में वो अलग अलग करके बताया गया है। तो मैंने जो यहाँ पे मटेरियल पुट किया है वो मैंने O P Gauba western political thought के राइटर हैं ओ पी गाबा, उनकी बुक से लिया है। वो काफ़ी एक स्टैंडर्ड बुक है। यूपीएससी सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स जो ऑप्शनल लेते हैं पॉलिटिकल साइंस, उनको भी ये रेकमेंड किया जाता है। तो वहाँ से मैंने ये उठाया है। ये हो सकता है कि आपको प्राइमरी एजुकेशन का सब डिवीज़न कुछ किताबों में अलग अलग दिख सकता है, तो मैंने वहाँ से लिया है, तो मैं वही एक्सप्लेन करूँगी। तो अब देखो, पता चल Plato का अपना ideal state स्टैब्लिश करना चाहते हैं, उन, उसके लिए उनको just state बनाना पड़ेगा। just state का मतलब है कि तुम्हें पता हो कि तुम्हारे अंदर कौन सा ट्रेट डोमिनेंट है, और ये पता करने के लिए Plato ने theory of education दिया, जिससे तुम्हें, जिस प्रोसेस से होकर तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारे अंदर कौन सा ट्रेट ज़्यादा है। तो अब ये क्या है theory of education जिसकी बात तब से चल रही है? तो Plato कहते हैं कि जैसे ही कोई बच्चा पैदा होता है, स्टेट का जो स्टेट जो गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट उस बच्चे को अपनी कस्टडी में ले ले और वहाँ से ही उसकी ट्रेनिंग शुरू कर दे। ये western political thought O P Gauba में ऐसा ही लिखा हुआ है कि uh, जब बच्चा पैदा होता है, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसको अपनी कस्टडी में ले ले और वहीं से उसकी ट्रेनिंग शुरू कर दे। तो प्राइमरी एजुकेशन जब बच्चे का होता है तो वो तीन सब स्टेजेस में डिवाइड है। ज़ीरो से दस साल की उम्र तक कुछ अलग तरीके से ट्रेनिंग होती है, दस से पंद्रह साल की उम्र में कुछ चेंजेस कर दिए जाते हैं ट्रेनिंग में, और पंद्रह से बीस साल की उम्र में ट्रेनिंग में कुछ और चीज़ें भी चेंज हो जाती हैं। तो पहला स्टेज डिस्कस करते हैं प्राइमरी एजुकेशन का, ज़ीरो टू टेन ईयर्स। इसमें Plato ने कहा है कि यहाँ पे बच्चों को फिजिकल एजुकेशन फिजिकल एजुकेशन देना बहुत ज़रूरी है। वो कहते हैं कि जो भी स्कूल कैंपस जहाँ पे भी उनकी ट्रेनिंग हो रही है प्राइमरी लेवल पे, फर्स्ट स्टेज में, वहाँ पे जिम्नेजियम और प्लेग्राउंड होना बहुत ज़रूरी है, जहाँ पे बच्चों का जो है फिजिकल लेवल पे विकास हो सके, ठीक है। और वो कहते हैं कि इस टाइम पीरियड में जो मेन सब्जेक्ट होना चाहिए करिकुलम का वो स्पोर्ट होना चाहिए। तो इस टाइम पीरियड में Plato का एम है कि बच्चा जो है उसकी हेल्थ बहुत अच्छी हो जाए, वो फिजिकली बहुत स्ट्रांग हो जाए, ताकि फ्यूचर में उसको दवाओं की, मेडिसिन्स की ज़रूरत ना पड़े, मतलब वो कहीं से भी कमज़ोर ना रह जाए, शुरू से ही वो बहुत एक हेल्दी बच्चा हेल्दी बच्चा उभर करके सामने आए। तो ये था प्राइमरी एजुकेशन का फर्स्ट स्टेज जो ज़ीरो से लेकर दस साल तक चलता है। फिर प्राइमरी एजुकेशन का सेकेंड स्टेज आता है जो कि दस से लेकर के पंद्रह साल तक चलता है। Plato कहते हैं कि इस स्टेज में बच्चे को थोड़ा बहुत म्यूज़िक सिखाया जाना चाहिए और बेसिक मैथ्स, हिस्ट्री और साइंस सिखाई जानी चाहिए। अब देखो, बेसिक मैथ्स, हिस्ट्री और साइंस जो है वो उनका मेन एम था कि वो सिखाना चाहते हैं। अब जो म्यूज़िक है ना, वो क्या करेगा कि अभी तक वो फिज़िकली थोड़ा बहुत टफ हो चुके हैं, थोड़ी बहुत ट्रेनिंग हो चुकी है उनकी फ़िज़िकल लेवल पे, तो अब थोड़ा सा स्पिरिचुअल सॉफ्टनेस ऐड करने के लिए वो म्यूज़िक को इंक्लूड करना चाहते हैं। अब देखो बच्चा जो है वो अब 10 से 15 साल की उम्र में बेसिक मैथ्स साइंस हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते बोर ना हो जाए, इस वजह से पहले वो म्यूज़िक सिखाते हैं इस स्टेज में, ताकि बच्चा जो भी सीखे मैथ्स साइंस और हिस्ट्री में उसको कविता के जैसे गुनगुना सके और एन्जॉय करके पढ़ सके, ठीक है। अब सब एक और बड़ी बात वो कहते हैं कि म्यूज़िक को Plato बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड मैनर में बताना चाहते हैं, बट सिखाना चाहते हैं। Plato कहते हैं कि म्यूज़िक का दो फॉर्म होता है, एक म्यूज़िक जो है वो बहुत एक्सट्रीम म्यूज़िक होता है जो लोगों को एक अलग मतलब उनके कैरेक्टर को ख़राब कर देता है। Plato का मानना है कि जो लोग बहुत ज़्यादा नाच गान और इन सब में उलझ जाते हैं, ऐसा Plato मानते हैं, तो वो लोग उनका कैरेक्टर जो है वो पूरी तरह से ख़राब हो जाता है। तो Plato चाहते हैं कि बच्चों को एक सेलेक्टेड म्यूज़िक की ट्रेनिंग दी जाए जहाँ जो जो म्यूज़िक बच्चों को मोटिवेट करे मैथ साइंस हिस्ट्री और इन चीज़ों को पढ़ने के लिए और एनकरेज करे लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। तो Plato का म्यूज़िक पे कंसेप्ट ये था। तो हमने देखा कि प्राइमरी एजुकेशन के फर्स्ट स्टेज पे उन्हें फ़िज़िकल एजुकेशन के लिए फिज़िकली ट्रेन किया गया, जिससे कि वो आगे कोई दवाओं पे उनको ना डिपेंड होना पड़े। और प्राइमरी एजुकेशन के सेकेंड स्टेज 10 से 15 साल की उम्र में उनको म्यूज़िक सिखाया गया, एक एक जो है रेस्ट्रिक्टेड फॉर्म ऑफ म्यूज़िक, और उसके बाद उनको बेसिक मैथ साइंस और हिस्ट्री सिखाई गई, जिसको वो म्यूज़िक का यूज़ करके गुनगुना सके और एंजॉय करते हुए पढ़ सकें। अब प्राइमरी एजुकेशन का थर्ड स्टेज आता है 15 से 20 साल की उम्र में। इस 5 साल की उम्र में बच्चों को मॉरल एजुकेशन दिया जाता है। ये तो बहुत बड़ी बात है, मुझे भी ऐसा लगता है कि अभी भी हमें ये चीज़ अपनानी चाहिए। मतलब सोचो, Plato अपने theory of education में प्राइमरी एजुकेशन में ही थर्ड स्टेज में 5 साल तक बच्चों को मॉरल एजुकेशन देना चाहते हैं। Plato को ऐसा लगता है कि बच्चा फिजिकली स्ट्रांग हो चुका है, म्यूज़िक भी सीख ली है, अब मैथ्स हिस्ट्री साइंस को गुनगुना कर याद भी कर रहा है, तो अब ऐसा ना हो कि बच्चा कहीं भटक जाए, गलत दिशा में ना चला जाए, तो पूरे 5 साल तक उसका मॉरल एजुकेशन होता है। मुझे लगता है हमें भी इस चीज़ को अपने एजुकेशन सिस्टम में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए, तब ये जो करप्शन हो रहा है, बच्चों की सोच तक जो गंदी हमें सुनाई देती है, दिखाई देती है, वो जो बच्चे सीख रहे हैं अपने समाज को देख के, वो भी काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा अगर ये मॉरल एजुकेशन वाला स्कीम Plato का हम अपना लें तो। तो ये था Plato का प्राइमरी प्राइमरी लेवल के एजुकेशन के 3 सब स्टेजेस। अब हम लोग आते हैं एग्ज़ाम पे। अब 20 साल के की उम्र का हो गया है बच्चा, अब 20 साल की उम्र पे उसका पहला एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब उन बच्चों का 20 साल की उम्र में पहला एग्ज़ाम होगा।
अब जो लोग इस एग्ज़ाम में फेल हो गए वो लोगों को Plato बताते हैं कि वो लोग अब ट्रेडर क्लास के लोग हैं, यहीं पे उनका फिल्ट्रेशन हो जाता है, ठीक है, इसीलिए इसको फर्स्ट फिल्ट्रेशन एग्ज़ाम भी कहते हैं। यहाँ पे Plato कहते हैं अब आप लोगों में इस एग्ज़ाम से पता चलता है कि आप लोगों में जो है वो एपेटाइट का ट्रेड ज़्यादा ट्रेट ज़्यादा है, इसलिए अब आप लोग ट्रेडर बन जाओ, ठीक है, यही आपका प्रोफेशन है और लाइफ टाइम इसी को प्रैक्टिस करो और एनहांस करो इसी फील्ड में। और बाकी जो लोग इसमें पास हो जाते हैं Plato उनको फिर फर्दर एजुकेशन के लिए प्रमोट करते हैं। अब यहाँ पे देखो ट्रेडर क्लास निकल चुका है, अब हमारे पास सिर्फ सोल्जर क्लास और फिलोसोफर क्लास है, अब इन अब इनको आगे पढ़ाना है। अब आती है हायर एजुकेशन शुरू होती है। तो अब हायर एजुकेशन में भी Plato तीन स्टेजेस में उसको सब डिवाइड करते हैं। पहला स्टेज जो 20 से 30 साल तक चलता है, दूसरा जो 30 से 35 साल तक चलता है और लास्ट स्टेज जो 35 से 50 साल तक चलता है। तो देखते हैं हायर स्टेज का, हायर एजुकेशन का फर्स्ट स्टेज जो 20 से 30 साल यानी कि 10 साल तक चलता है। इसमें जो है स्टूडेंट्स को एडवांस्ड फिजिकल, मेंटल और मॉरल ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है। अब उनको एडवांस ट्रेनिंग दी जाती है। अब 10 साल तक एडवांस फिजिकल, मेंटल और मॉरल ट्रेनिंग देने के बाद 30 साल की उम्र में उनका दूसरा ग्रैंड एग्जामिनेशन होता है। इस एग्ज़ाम में जो बच्चे फेल हो जाते हैं Plato उनको कहते हैं कि आप जो है वो मैन ऑफ सिल्वर हो, आपके में जो है करेज का एलिमेंट ज़्यादा है, तो अब आप सोल्जर क्लास को ज्वाइन कर लो। तो वो लोग सोल्जर क्लास को ज्वाइन कर लेते हैं और इसमें जो बच्चे पास हो जाते हैं उनको फर्दर एजुकेशन के लिए प्रमोट कर दिया जाता है। तो अब ये जो 30 साल की उम्र में जो एग्ज़ाम हुआ ना, तो अब इसके बाद जो बच्चे निकल कर आए, जो स्टूडेंट्स निकल कर आए, वो फिलोसोफर क्लास के हैं। ट्रेडर क्लास पहले ही निकल चुका था, इस एग्ज़ाम के बाद सोल्जर क्लास भी निकल गया, अब सिर्फ फिलोसोफर क्लास के लोग बचे हुए हैं जो कि फर्दर एजुकेट किया जाएगा उन लोगों को। तो अब 30 से 35 साल तक ये हायर एजुकेशन का सेकेंड स्टेज का पीरियड चल चल रहा है, 30 से 35 साल तक। अब 5 साल तक ये जो फिलोसोफर क्लास के लोग हैं इन लोगों को फिलोसफी सिखाई जाएगी, डायलेक्टिक सिखाया जाएगा, तर्क वितर्क, रीज़न का जो उनके अंदर, अब Plato को पता चल चुका है कि ये जो लोग छट कर आए हैं इनके अंदर रीज़न का एलिमेंट ज़्यादा है, ये सब फिलोसोफर क्लास के लोग हैं, तो इनको वो फिलोसफी सिखाता है, उसमें और पारंगत बनाता है उन लोगों को। फिर 35 साल से 50 साल तक, 15 साल तक, अब देखो गुरुकुल के टाइम पे क्या होता था कि गुरुकुल में बच्चे रहते थे और उसके बाद जब राजपाट में आना होता था, प्रैक्टिकली सब कुछ एक्सपीरियंस करना होता था, तो उनको बाहर निकाल के प्रैक्टिकल दुनिया में ले आया जाता था। ठीक उसी तरह 35 साल के बाद 35 से 50 साल तक यानी कि 15 साल तक के लिए उन लोगों को बाहर लाते हैं और उनको रियल वर्ल्ड में इंट्रोड्यूस कराते हैं। मान लो उनको कोई एक राज्य दे दिया या कुछ दे दिया और वहाँ पे कुछ उनको काम दे दिया ताकि वो उसको संभालना सीख सके, प्रैक्टिकल दुनिया में देख सके लोग कैसे प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं, कंट्री लेवल पे कैसे प्रॉब्लम्स आती हैं, उस स्टेट लेवल पे उसको कैसे सॉल्व करना है, ये प्रैक्टिकली सीखते हैं पंद्रह साल तक ये लोग।
उसके बाद फिर, अम, फिर 50 साल की उम्र में उनका फाइनल एग्ज़ाम होता है। बहुत सारे बुक्स में ये 50 साल का फाइनल एग्ज़ाम की बात नहीं की गई है, लेकिन O. P. Gauba में ये मेंशन्ड है, western political thought, ठीक है। ये प्रोसेस को कंप्लीट करता है। तो 50 साल की उम्र में उनका फाइनल एग्ज़ाम होता है और इस एग्ज़ाम में जो लोग पास हो जाते हैं वो ही हमारे फिलोसोफर किंग्स और क्वीन हैं। मतलब अभी तक जो 30 साल की उम्र में जो एग्ज़ाम हुआ उसमें से फिलोसोफर क्लास तो निकल कर आया, 30 से 35 साल तक उनको फिलॉसफी पढ़ाई गई, पै-, 35 से 50 साल तक उनकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग हुई, लेकिन उसमें से हमारा दार्शनिक राजा और या फिर दार्शनिक रानी, फिलोसोफर किंग या क्वीन कौन है ये हमें नहीं पता। भले ही वो फिलोसोफर क्लास के लोग हैं, लेकिन उसमें से सारे हमारे किंग या क्वीन तो नहीं हो सकते ना। तो इसीलिए 50 साल की उम्र में पूरी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग 50 साल तक देने के बाद, मतलब 15 साल तक, 50 साल की उम्र तक देने के बाद 50 साल की उम्र में उनका फाइनल एग्ज़ाम होता है। अब इस फाइनल एग्ज़ाम में जो लोग पास हो जाते हैं वो हमारे फिलोसोफर किंग्स या क्वींस होते हैं, और जो इस एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाते हैं वो लोग ऑक्सिलरीज यानी कि सहायक यानी कि उनके एडवाइज़र बन जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए मैं अगर आपको समझाऊं तो जैसे मान लो हमारा कैबिनेट मिनिस्टर्स हमारे हैं और हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स को भी, ये मैं बस समझाने के लिए यूज़ कर रही हूँ कि जो सम-, सारे हमारे कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं वो सारे फिलोसोफर्स हैं, और जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी फिलोसोफर हैं, लेकिन जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ना उनको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना आता है, जो भी उनके अन-, पास ज्ञान है, जो भी उनके पास फिलॉसफी है, रीज़न है, उसको वो प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन जो कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं वो नहीं, उनकी, उनके जितना पारंगत नहीं है ये काम करने में, इसलिए वो उस एग्ज़ाम में फ़ेल हो गए और इसलिए उनको जो है उनके, अ, जो है एडवाइज़र बना दिया गया। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो कहीं से कम हैं, वो भी उन्हीं के लेवल की फ़िलॉसफी जानते हैं, लेकिन बस वो उसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना उतनी अच्छी तरह से नहीं जानते, इसलिए उनको एडवाइज़र बना दिया गया, और वो जानते हैं इसलिए वो एग्ज़ाम में पास हो गए और उनको फिलोसोफर किंग या क्वीन बना दिया गया। अब देखो, अब 50 साल की उम्र में एग्ज़ाम हो गया, जो लोग छट गए वो एडवाइज़र बन गए और जो लोग पास हो गए वो लोग हमारे फिलोसोफर किंग्स या क्वींस बन गए। लेकिन ज़रूरी तो नहीं है ना कि सिर्फ एक ही इंसान पास हो, हो सकता है 3 या 4 लोग उस एग्ज़ाम में पास हो गए, तो 3-4 फिलोसोफर किंग्स या क्वींस हमें मिल गए। तो अब हमें कैसे पता चलेगा कि उसमें से एक कौन है जो हमारा राजा बनेगा? तो उसके लिए आइए देखते हैं क्या प्रोसेस है। अब देखो, many philosophers will be produced at the same time, how to select the philosopher king और क्वीन। तो इसके लिए Plato कहते हैं कि philosopher has no lust for power, he has love for knowledge. अब देखो, जो 3-4 लोग छट करके आए, जो हमारे असली में फिलोसोफर किंग्स या क्वींस हैं, उन लोगों को नॉलेज की चाह है, वो और नॉलेज अर्जित करना चाहते हैं, वो रूल करना नहीं चाहते। वो चाहते हैं कि वो ज्ञान की खोज में जाएं और ज्ञान अर्जित करें, वो रूल बिल्कुल भी करना नहीं चाहते। लेकिन जो प्रजा के लोग हैं वो जानते हैं कि सिर्फ यही लोग हमें रूल करने के काबिल हैं, तो इसलिए वो उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ आप जो आपकी जो ज्ञान की भूख है उसको सेक्रीफाइस करके प्लीज़ हमारे लिए रुक जाओ और हमें रूल करो, क्योंकि आपके, आपसे ज़्यादा अच्छा हमें रूल कोई नहीं कर सकता। तो फिर वो लोगों के लिए अपनी ज्ञान की भूख का त्याग करके और उन लोगों को रूल करते हैं। इसीलिए ये जो फिलोसोफर किंग्स या क्वींस है ना, इनको सिंबल ऑफ नॉलेज और सेक्रीफाइस कहा जाता है। सिंबल ऑफ नॉलेज क्यों? क्योंकि वो ज्ञान की भूखे हैं, वो ज्ञान की खोज में जाना चाहते हैं। और सिंबल ऑफ सेक्रीफाइस क्यों? क्योंकि वो उस ज्ञान की भूख का सेक्रीफाइस करके लोगों को रूल करने के लिए आते हैं। तो अब मान लो तीन चार लोग रेडी हो गए कि तीन चार लोग हैं, वो कहते हैं कि नहीं हमें ज्ञान की भूख है, हम रूल नहीं करना चाहते, तीन चार फिलोसफर किंग्स या क्वींस हैं। प्रजा लोग आए, वो बोले नहीं आप ही हमें रूल कर सकते हो, प्लीज़ हमें रूल करो, क्योंकि आपके अलावा कोई और हमें रूल इतने अच्छे से नहीं कर सकता। तो वो वहाँ पे अपने नॉलेज का सेक्रीफाइस करके इनको रूल करने के लिए आ जाते हैं। अब ये तीन चार लोग हैं, तो इसमें से कौन रूल करेगा? तो इसके लिए क्या होगा कि they will accept the responsibility one by one for limited period. अब वो ये जो राजा फिलोसोफर किंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो एक एक करके इम्प्लीमेंट करेंगे लिमिटेड पीरियड के लिए। तो इस तरह से हमें हमारे फिलोसोफर किंग या क्वीन मिलेंगे, ठीक है, लिमिटेड पीरियड के लिए। तो ये था Plato का theory of education. अब Plato ये भी कहते हैं कि those states are best governed where rulers are reluctant to govern rather than the state where rulers are eager to govern. Plato ये कहना चाहते हैं कि उस वो स्टेट जहाँ पे राजा जो है वो उसको लालच नहीं है राज करने का, वो स्टेट बेस्ट गवर्न स्टेट है। और जहाँ राजा को लालच आ गया कि मुझे राज करना है, यही मेरा एम है, वो स्टेट कभी भी बेस्ट गवर्न स्टेट नहीं हो सकता और वहाँ जस्टिस कभी भी स्टैब्लिश नहीं हो सकता है। तो ये था Plato का theory of education, जो कि theory of justice से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, जो कि हमने देख लिया कि कैसे कनेक्टेड है। अब क्योंकि वो theory of justice को इम्प्लीमेंट करने का वो के लिए वो प्रोसेस बताते हैं, इसमें theory of justice में वो बताते हैं कि डोमिनेंट ट्रेट के अकॉर्डिंग काम करो, लेकिन कैसे पता चलेगा डोमिनेंट ट्रेट तुम्हारे में कौन सा है, उसके लिए वो theory of education देते हैं, पूरा प्रोसेस बताते हैं जिससे होकर गुजरने के बाद तुम जान जाओगे कि तुम्हारे अंदर कौन सा ट्रेट ज़्यादा है। तो ये था Plato का theory of education. अब बहुत सारे लोग Plato की theory of education को क्रिटिसाइज़ करते हैं अलग-अलग आर्ग्यूमेंट्स दे करके। पहला आर्ग्यूमेंट क्या है, Plato के क्रिटिसाइजर्स कहते हैं कि Plato के theory of education के अकॉर्डिंग हायर एजुकेशन सिर्फ रूलर क्लास के लिए है और कुछ हद तक, कुछ दूर तक सोल्जर क्लास को भी एजुकेशन दिया जा रहा है, लेकिन ट्रेडर क्लास जो है वो सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइट हो रहा है, क्योंकि उनको तो वो बहुत प्राइमरी लेवल का एजुकेशन दिया जा रहा है, बच्चों के लेवल का एजुकेशन दिया जा रहा है, तो उनका तो ओवरऑल डेवलपमेंट हो ही नहीं पा रहा है, उनको तो एजुकेशन मिल ही नहीं पा रही है, तो फिर ये उनके साथ जो है वो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। तो ये आर्ग्यूमेंट दे करके कुछ लोग Plato को क्रिटिसाइज़ करते हैं उनकी theory of education के लिए। सेकेंड क्रिटिसिज्म क्या है कि ये जो थियोरी जो है ना वो मोर थियोरेटिकल है और लेस प्रैक्टिकल है। पंद्रह साल तक बस जो है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है और पूरे पैंतीस साल तक थियोरेटिकल नॉलेज चलती रहती है, थियोरेटिकल लर्निंग चलती रहती है। तो इसलिए इस बात के लिए भी Plato के theory of education को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। अगला क्रिटिसिज्म क्या है? अब देखो, अगर मैं कोई राइटर हूँ, अगर मैं कोई कविता लिखती हूँ, कोई कहानी लिखती हूँ, तो मैं अपने आसपास के वातावरण, एनवायरनमेंट, सोसाइटी को देख करके उसी से इंस्पायर होकर के लिखूँगी ना। तो मेरा जो मेरा जो लिटरेचर वर्क है जो मैं लिख रही हूँ वो इस सोसाइटी का मिरर की तरह हुआ कि नहीं? वो मिरर है, वो सोसाइटी के लिए एक आईने का काम कर रहा है, वो सोसाइटी को दिखा रहा है। किसी के भी लेखन में हमें समाज, उस वक्त के समाज का पता चलता है किसी के लेखन से। लेकिन लिटरेचर को Plato इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, तो इस बात के लिए भी उनको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जाता है। अब एक और एक क्रिटिसिज्म, चौथा पॉइंट क्या दे, दे लोग Plato को theory of education को क्यों क्रिटिसाइज़ करते हैं, इसका चौथा आर्ग्यूमेंट। अब देखो, ये जो this educational system has been designed to to fulfill the needs of state and there is less focus on individuals development. तो ये जो है वो कहते हैं ये लोग कि Plato का theory of education जो है वो स्टेट के स्टेट को ज़्यादा फोकस करता है कि स्टेट के लिए ये अच्छा है, just state ऐसे स्टैब्लिश होगा, उसके लिए ये ये प्रोसेस है, theory of education का ये प्रोसेस है स्टेट के लिए। लेकिन इंडिविजुअल का क्या, इंडिविजुअल के डेवलपमेंट की कोई बात नहीं कर रहा है कि इंडिविजुअल का इंटरेस्ट कैसे फुलफिल होगा, वो कैसे अपना अपने आप को डेवलप करेगा इंडिविजुअली, मतलब उसके लिए पर्टिकुलरली ज़्यादा बात नहीं की जा रही है। तो इस बात के लिए तो Plato को थियरी ऑफ, उनके theory of justice में भी इसी आर्ग्यूमेंट को देकर कई लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया था और same argument theory of education में भी दिया जा रहा है। और अब लास्ट पॉइंट क्या है क्रिटिसिज्म का, ये तो मतलब मैं तो इस लास्ट पॉइंट से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखती, लेकिन कुछ क्रिटिसाइजर्स Plato को ये कह के भी क्रिटिसाइज़ करते हैं कि मेन और विमेन, मेल और फीमेल दोनों के लिए एक ही सिलेबस रखा है Plato ने, जो कि इनअप्रोप्रिएट है। तो लोग कहते हैं कि similar syllabus for both men and women is inappropriate, और ये स्टेटमेंट देकर भी Plato की theory of education को कुछ लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं। अब कंक्लूजन क्या है, देखो चाहे लोग जितना भी Plato को क्रिटिसाइज़ कर लें, लेकिन बहुत सारी बातें जो Plato ने बताई, जो जो भी थियरीज वो देते हैं उसको बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जा सकता। वो बहुत बड़े दार्शनिक थे। अभी अगर हम लोग उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करके देखते हैं तो हो सकता है कुछ चीज़ें हमें गलत लगे, लेकिन उस समय के लिए बहुत सारी चीज़ें जो उन्होंने बताई वो सच में रेवोल्यूशनरी थी। जैसे कि Plato ने जो है उस वक्त वो इतने बड़े दार्शनिक थे कि वो समझ गए थे कि जब तक एक मेल और फीमेल को इक्वल ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी, उनको इक्वली ट्रीट नहीं किया जाएगा, इक्वल एजुकेशन नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, सोसाइटी आगे कभी नहीं बढ़ सकती। क्योंकि Plato जानते थे कि अगर मान लो ये पूरी सोसाइटी है, मान लो फिफ्टी परसेंट फीमेल्स हैं यहाँ पे, तो अगर आप फिफ्टी परसेंट उन पूरी फीमेल्स को आप एजुकेट नहीं कर रहे हो तो आप पूरी आधी सोसाइटी, मतलब आधी की आधी सोसाइटी को जो है वो इलिटरेट छोड़ रहे हो, अंधकार में छोड़ रहे हो, तो आप कैसे ये इमेजिन कर सकते हो कि आपकी सोसाइटी डेवलप करेगी। तो ये बहुत बड़ी बात थी जो Plato ने उतने, मतलब आज से कितने साल पहले ही सोच लिया था, जो हम आज भी नहीं समझ पाते हैं। तो Plato का एक स्टेटमेंट है कि state is essentially pedagogic, means imparting education is one of the most important function of the state. इस तरह के जो पेडागॉगिक, इस तरह के कीवर्ड्स वाले जो स्टेटमेंट्स हैं वो अगर आप अपने आंसर में इंक्लूड करोगे तो वो काफ़ी इंपैक्टफुल लगेगा। तो स्टेट, Plato कहते हैं कि स्टेट इज़ एसेंशियली पेडागॉगिक, उनके कहने का मतलब ये है कि एजुकेशन जो, ऐसा नहीं है कि स्टेट एजुकेशन को इग्नोर कर सकता है, नहीं, एजुकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल एसेंशियल है कि स्टेट जो है अपने स्टेट uh, जो लोग रह रहे हैं सिटीजन्स को एजुकेशन प्रोवाइड करे, उन्हें एजुकेट करे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये इग्नोर नहीं किया जा सकता। इसीलिए वो कहते हैं कि इट इज़ एसेंशियली पेडागॉगिक, मतलब import imparting education is one of the most important function of the state. Most important function बोला गया है स्टेट का कि अपने सिटीजन्स को एजुकेट करो, ये तुम्हारा मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो ये था कंक्लूजन। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching till now. अगर पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई क्वेश्चन हो, कोई कन्फ्यूज़न हो तो, या फिर कुछ रेकमेंड करना हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर करिए। Thank you so much for watching till now. This is Akanksha Rai signing off.